आज डाउटनेट आप डाउटनेट पर अपने सब ही गनित, रसायन, विज्ञान, भौतक विज्ञान और जी विज्ञान के डाउट्स का करो सपाया। बस प्रशन के फोडो कीचो, एची प्रशन को क्रॉप करो और तुरत विडियो सिलीशन पाऊ। अभी राउटनोट करें। ग्रह की अधिक्तम चाल किलोमेटर प्रती सेकेंड होगी है। तो देखें आपको यहाँ पर क्वेशन दे रहे का उसकी बात करें। की एक ग्रह सूरे के चारो और धिर्ग वरताकारेनी की एलिप्टिकल शेप में गतिगर आए। तो यह जो दिर्ग वरताकार इसकी फोकस तो केबलर की नियम के अनुसर क्या होता आपका पास। जो कोई भी ग्रह है वो सूरे के इर्दगीद एक धिर्ग वरताकार कक्षा में घुमता है और जहां पर सूरे उस धिर्ग वरताकार के किसी एक फोकस पर होता है। तो यह हो गया अपने पास यह तो सन हो गया और यह प्लैनेट एनी की ग्रह है। आपको Arial Velocity देरह की इसकी इना द बटे डीटी। यह देरह का आपको द आ बटे डीटी है। इंटू 10 की पावर 16 मीटर स्क्वार प्रती सेकंड तो आपके जो एरियल विलोसिटी होती है इसका फॉर्मुला क्या होता आपके पास दी ए बटे डी टी बराबर आर स्क्वार बटे दो दी थीटा बाई डी टी या कोण यह चाल आपके पास ओमेगा ठीकर दी थीटा बाई डी टी क्या आपके पास ओमेगा क्या होज़ेगा मान रखने पर आपके पास दी ए बटे डी टी दे रखा आपको चार इंटू 10 की पावर 16 बराबर आर स्क्वार रहने कि नियूंतम दूरी दे रखे आपको दो इंटू 10 की पावर 12 का स्क्वार बटे 2 और डी ठीटा बटे डी टी होगे आपके पास ओमेगा तो यहां से ओमेगा का मान कितना आज़ेगा आपके पास 2 का स्क्वार चार तो यह तो आपके पास känsel आउट होज़ेगा और 2 इधर जाएगा और 12 की पावर 24 24 इधर आएगा तो अपोल में उपर जाएगा माइनस का तो यह नहीं की वेल्यू दिख रही है आपको 2 इंटू दस की पावर माइनस 8 रेडियन प्रति सेकंड रेडियन प्रति सेकंड और आप पांसर किसमें चीए किलोमीटर प्रति सेकंड में तो जो आपके पास लीनियर विलो सिटी है तो वी वेल्ठ के होता आपके पास र ओमेगा र का मान दे रखा आपको 2 इंटू दस की पावर 12 इंटू आपके पस ओमेगा कितना है 2 इंटू दस की पावर माइनस 8 तो यह हो गया आपको 49 4 into 10 की पावर 4 मीटर प्रति सेकेंड चीकिए न मीटर प्रति सेकेंड और आपको गेग चीए किस में किलो मीटर में तो कैसे लिसाखते हैं 44 कीलो मीटर प्रति सेकेंड तो चेक करें तो option आपका कौन सा सही होगा Option No. 3 आपका सही आंसर, ओके, थैंक यू